इस ट्लिक में आपको स्वागत है आज हम चरचा करेंगे जो 5 एक्टिविस्ट गेफतार हुए है जिन में जो लॉयर हैं जिसे पर्रॐसर शामिल है जिस Beaner शामिल है इसके बकर आज ठीज nac है धी इसके को वरें में हमासे लोग दोग उन्रीफ्टार दियotom और बहुतों के घर में चाप हमारी जारी है इसके वारे में आपका क्या विचार है कि किस लिए इस वक्त एक ऐसे घटना लेके जो साथ छे पांच शे मेना पहले हुआ है जिस पे दूसरे लोगों के नाम आये हैं सड़्ेली हटात इन लोगों पे ग्रिफतारी की चार्ज जो दर्शकों के लिए कि जो कोरेगाउं भीमा को लेकर जो चल रहा था उसके बाद भी बहुत सारे नए डेवलप्मेंट्स उस छेत्र में हो रहे थे उसमें एक बड़ी बात थी कि संबाजी भीड़े हों या वहां के और जो हिंदुत वादी उग्रवादी जो नेता हैं जो म मनुवाद में पूरा यकीन करते हैं और मनुवादी सोच उनका है इन लोगों के अलावा एक संस्था दूसरी भी है जिसका नाम है सनातन संस्था से जुड़े लोग जिनके बारे में सनातन संस्था के मौझूदा जो पदाधिकारी हैं काते हैं कि नहीं नहीं वो अब हमार कर रहा है तो उसको कहते हैं कि हमारा नहीं है क्योंकि कोई registration तो है नहीं कोई उनके पास membership तो है नहीं तो वो बार-बार कह रहे थे पकड़े गए थे लोग कुछ लोग बं के साथ पकड़े गये उनके घरों पर जब च्छापा पड़ा इसके अलावा कई लोग ऐसे उसमें उनके खिलाब करनाटक की जो ATS वो जाच कर रही है कि बही इनका जो प्रोफिसर कल बुर्गी थे गोविंद पांसारे सहाब जो महरास्टर में मारे गए या जो लोग गौरी लंकेश जैसी जो एक बड़ी पत्रकार बड़ी लेखी का मारी गई इन सब के पीछे वो उन्हो में आपरेट करने वाली लोग अलग अलग लोगों को मार रहे हैं पिस्तॉल और गोली की भी एक लिंक मिली है इक्जैक्ली तो अब इससे मुझे लगता है मीडिया में यह चीजें आने लगी भाशाई पत्रकारिता में उतरी नहीं आई जितनी की अंग्रेजी अखवारों में आने लगी कुछे चैनलों ने भी दिखा दिया इससे देश के जो बुद्धी जीवी पढ़े लिखे लोग हैं समझदार हैं जो थोड़ा बहुत कंफ्यूज भी पहले हो रहे थे खासकर मवजुदा विधान को लेकर मवजुदा सत्ता विधान की बात में कर रहा हूं स गुरवादी-मणवादी जो संगठन हैं उनके जो गृववादी लोग हैं उन जो वाकई अपराधिक कामों में सनलिप्त हैं जिनकी पढ़ाई इकाई से कोई रिष्टा नहीं है जो सिर्फ मारने धारने का काम करते हैं," आयन्टिफाइड़ करके लोगों को जो विकली में जो आदमी लंबे समय तक रहा ऐसा व्यक्ति जो मानवाधिकार का एक चैंपियन है उसके कॉस के लिए लड़ता है गौतम नौलखास है जो जुड़ा हुए है उसमें प्रोग्रेम करते हैं वो इसमें कॉलम लिखते हैं इसके आलावा आप देखिए सुधा भारदवाज की पुत्री हैं ये तो बात की बात है लेकिन उनका अपना किरदार आप देखिए कि बरसों बरस से वो शंकर गवान योगी के अंदोलन के समय से ही लेकर और आज तक को काम कर रही हैं तमाम सुधार भरी जिन्दगी को छोड़ कर और एक ऐसी बेदाग सामाजी कार्य करता जिसके बारे में कहा जा सकता है कि ऐसे लोग हमारे समाज में भी हैं ये समाज का लगता है कि ये समाज नहीं तूटेगा ऐसा भरोसा होता है कि जब हमारे समाज में ऐसे लोग भी हैं तीसरी बाद एक पादरी एक फादर जिनकी बहुत प्रोपीपल भूमिका है जारखंड के सामाजी कांदोलनों में जो किसी पार्टी से नहीं जुरे हैं, आप उनको फादर को भी पकड़ रहे हैं, स्वामी को, और इस तरह के लोगों को, ऐसे लोगों को पकड़ रहे हैं, जिन्हें आप ने पहले पकड़ा, पहले का मतलब सरकार जो भी उस समय थी, पांस साल बाद उस आदमी को कोट ने कहा कि ये ब हर मोर्चे पर विफल दिखाई दे रही है सिर्फ इस सरकार के पास एक ही बात है जो इनको ताकत देती है कि इनके पास बड़ा नेटवर्क है संग का दूसरी बात इनके पास सत्ता समय है तीसरी एक और बात है कि जितने भारत के ज्यादा तर मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं टेलीविजन चैनल है प्राइवेट ये इनके लिए कार्यकरता बन गया है तो ये तीन इनके पास वज़ा है लेकिन इसके बाद भी जनता तबाह है नोटबंदी से जीस्टी से फार्मर्स परिशान है बीमा योजना इनकी फालतू है स्वास्ति योजना जो लेकर आये हैं वो जो सेफरन कपड़ा पहनते हैं जिन पर बहुत सारे लोग भी विवाद नहीं कर सकते कि उनका किसी उस तरह कि संगठनों से रिष्टा होगा उनकी पिटाई करते हैं श्रत धानजली देने जाते हैं तो भी पिटाई करते हैं प्रवीर इससे इनकी इमेज बहुत चौपट ह रही थी उससे भी लगता है कि सरकार की विफलताओं से ध्यान हटाने के लिए भी ये कर रहे हैं ये काम ताकि दूसरी तरफ चला जाए और तीसरा जो अंतिम कारण मुझे लगता है इस वक्त देश की जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है अपोजिशन की मुझे माफ कीज पॉलिटिकल सही मैं सच जो मुझे लगता है मैं कह रहा हूँ कि ऐसा लगता है कि संग परिवार बीजे पी और सरकार को लगता है कि बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को हम झेल लेंगे इनको सबसे ज़्यादा डर और परेशानी है सोसल जो एक्टिविस्ट हैं सामाजी करकरता है सोसल मीडिया है जो इंटिलेक्शुल्स हैं क्योंकि सबसे अधिक शिद्दत के साथ वो इनका विरोध कर रहे हैं इनके तमाम कारिस्तानियों का इनके तमाम कुकर्मों का जो पर की तरफ से और फिर वो पॉलिटिकल पार्टी के यहां जा रहा है तब पॉलिटिकल पार्टी या पॉजिशन की रेज कर रही है वो इशू को एक जमाना था जब पॉलिटिकल पार्टी पहले रेज करती थी इशू और इंटेलेक्शुल्स फालो करते थे एक्टिविस्ट फालो करते थे तो ये उल्टा हो गया है इस दोर में मुझे लगता है इसलिए भी सरकार और संग परिवार और बीजेपी को खतरनाक लग रहा है कि सामाजिक कार्यकरताओं को सोसल मीडिया पर एक्टिव लोगों को जो जनलिजम में हैं जो लेखन में हैं जो मानवाधिकार के चेत्र में इन लोगों को डरा दो और इसलिए हजारों हजार लोग दलित ओवी सी माइनर्टी कम्यूनिटीज के लोग ट्राइवल लोग जिनके भी समें एक्टिविजम उभरा है नए धंका जो किसी पुलिटिकल पार्टी से नहीं जुड़े हैं उनको डराने के लिए ताकि फिर हमारे उपर भी ये लग जाएगा ठपा लग जाएगा एकसे बिलकुल आपने सनातन संक्स्ता के नाम लिये और शिबाजी संभाजी भीड़े की तो इसमें जो नए चीज अभी रीजेट जो चापा मारी हुई है उससे निकला है कि एक तो सनातन संक्स्ता के दो रखके कारिय करता थे ग्राउंड पे जो इस वाइलेंस को और्गिनाइज कर रहे थे एक तो था कि जिस पर आप कह रहे थे कि इंडिविजुल टेर्रिसम किसी को बहुली मार के हत्या कर देना उस पर आइडिन्टिफाई किये थे 26 या 24 लोगों के नाम जिनको मारना है जिस दूसरी थी जो मडगाओं में ब्लास्ट हुआ था और इसके बाद जो भीमा कोरेगाओं में जो बॉम ब्लास्ट की घटना हुई है जिसमें एक वाइलन्स करने की दो कमसमदायों में कोशिश थी तीसरी बार जो रीसेंट आप जो जिकर कर रहे थे जिस पे च्छापामारी में बॉम मिले हैं उस पे शिव प्रतिष्ठान के लोग भी है और ऐसे लोग भी है जो की सरातन संस्ता हिंदी जागरण मंच समीटी से जुड़े हुए हैं तो इस तरह के लोगों को घर में बॉम और हातियार बरामद हुए हैं तो इसमें एक चीज है कि इनकी योजना थी प्रकाश अम्बेटिकल जिसमें जिकर किया है अभी कल इस पे कि कई जगों पर इस तरह से बॉम बिस्टोट करके रायट्स कराने की कोशिश जिसमें हिंदु मुसल्मान रायट्स हो जाए इसलिए ये लोग बॉम की बॉम ब्लास्ट की परिकल्पना कर रही थी और भीमा को पूलिस इसमें डबॉल करके हत्या के कही उसको ले जाने में असफल रहे इसके वजह से एक वजह ये भी है कि तीन और हत्या आए हुए पर इसके साथ साथ भीमा गोरेगाव वक्त में जब हुआ था तब उसने कोशिश किया था पूरे पूरे पूलिस ने इसको जोडने का माविस्ट एक्टिविस्स के नाम पे अलगर परिशत बगरबगर कहके और उसी वक्त पूरे के रूरर्ल जो पिली से उन्होंने यह कहा था यह चीज लोग जो उस में शामिल है समभजी भीड़े और बिलन एक बोटे के नाम है उसनोंने उस्वक्त लिया था पूलिस के अं अंगली उठाना लगता पूने पुलिस का खास कोशिश रहा है पहले से लग रहा है जी बिलकुल सही आप कह रहे हैं और मुझे लगता है कि पिछले चारेख 4,500 साल से एक नया काम हो रहा है जो इस्टेट का एक जो गौवरनिंस में जो लोग बैठे हैं उनका एक एजन्डा बन गया है वो क्या है वो है कि administration को सरकार चलाने वाली जो agencies हैं उन सब को एक तरह से एक खास ideological रंग में रंगा जा रहा है जैसे जुमले जो इस्तेमाल किये जा रहे हैं कई बार होता है कि प्रशासन की डायरी में प्रशासन की भाशा में ऐसे शब्द ऐसे जुमले नहीं होते हैं कहीं से शब्द को इजात किया गया और उसको प्रशाशन ये अपना मान लिए जैसे और बन अब यह अरुड़ माव्श्ट माविस्ट होता है वह अरुड़न हो चाय रुरल हो जंगल में रहे चाहिए कहीं भी रहे लेकिन एक चुड़ा चुकि ररेविके यार्श ने आमिन उसके प्रतिस्थान ने चाव आगनाईजर हो पांच जन्य हो कभी इस जुमले को उचाला कि अर्बन उसको कुछ एक चैनल अंग्रेजी के जिन में एंकर्स जो चीखते हैं तो उनकी आवाज आकास तक चली जा रही है ऐसा उनको लगता है दो एक चैनल ऐसे इस देश म में खासकर पूने खासकर दूसरी जगों पर तो कई बार इनके जो जुमले हैं वो प्रशासन के जुमले बन जा रहे हैं इससे भी लगता है कि नौकेवल कंटेंट में बलकि फॉर्म के अस्तर पर भी एड्मिस्टेशन को सैफरनाइज करना उसको एक हिंदुत्तवादी मन मनुवादी विचारधारा से लैस करना इसमें हिंदु कहीं नहीं है हिंदु का कोई मतलब नहीं हिंदुत्तवाद मनुवाद है दरसल इसको बिल्कुल साफ साफ मैं कहना चाहूंगा यह पूरे समाच का जो बहु संख्यक हिस्सा अपने देश का है यह उसके ठीक उलट है उसके खिलाब चंद लोगों का गिरोग है जो यह अपने को हिंदुत्तवादी कहते हैं इनका हिंदु धरम से कोई रिष्टा नहीं है और यहीं लोग पूरे आपरेटर्स को पूरे स्टेट मशिनरी को कभजा करना चाहते हैं सो देट की जो मेजार्टी आप पापुलेशन इंडिया की है उसमें हिंदु हैं मुसल्मान हैं सिख हैं इसाई हैं सब को यह टेरराइज करें और राज जो है हिंदु के नाम पर सिर्फ एक चोटा सा गिरोग करें तो मुझे लगता है प्रवीर यह पूरी की पूरी जो प् उनकी जमीन के ऊपर जो लालच है चाहे रिल एस्टेट हो चाहे खादान हो और इसके खिलाफ जो लोग बात कर रहे हैं तो उनको भी डराने धंकाने के लिए जैसे सुदा बरदवाज इस तरह की फिगर्स को अगर वो ग्रिफतार करें तो लगता है उनको की यह कमजोर हो जाएगा तो इसकी पीछे चाहे जो टेलिविशन चैनल की अब बात कर रहे थे तो एक बड़ी पूंजी की भी एक बहुत बड़ा शिरकत है इसमें आप बहुत बड़ा सवाल उठा रहे हैं और यहीं पर मैं अपने दर्शकों को जरूर ये बात सामने रखना चाहूंगा नियुस क्लिक को जो भी लोग देखते हैं नियमित रूप से देखिए एक बड़ा मामला है बड़ा मामला यह है कि जिसे 36 गड़ का ठीक है हम जो 36 गड़ में मारकाट कर रहे हैं लोग उनको हम कोई डिफेंड नहीं कर सकता चाहे स्टेट की तरफ से हिंसा हो रही हो जाकर क आप सलवाज जुरूब के नामपर के आदिवाशीयों को माररा हैं बलातकार कर कर रहे हैं सुप्रिम पोर्ट अफ इंडिया ने उसके खिलाप उसको बेहन किया या अगर कोई व्यक्ति आदिवाशी के नामपर हत्यार चला रहा है और निर्दोश लों को मार रहा है दोनों के हमखिलाफ हैं हम हिंसा के बिल्कुल क्यलाफ हैं हमारा ये कहना ہے कि चठीस गड़ का ही जो दारण है मैं वही आ रही हूँ जो आप सवाल पुझ रहे हैं एक बड़ा प्रकल्प चल रहा है बड़ा प्रजेक्ट चल रहा है वो क्या है जमीनों को कबजा करना सभी जानते हैं कि जारखंड और चत्रिसगर और रुषा की जमीन जंगल के नीचे बेश्वार दौलत छुपी हुई है वो मिन्डरल्स हैं वो तमाम तरह क खनीज हैं लोग तो यह भी कहते हैं कि हीरे की भी खदाने वहां निकल सकती हैं इसके लिए बड़ी-बड़ी कंपनियां सर्वे भी करा चुकी है अब हमको यह लगता है यह और सब लोग यह कह रहे हैं जो जो उस विशय के जानकार हैं जिन्होंने सामाधीकार्थिक अध् इसवी तरफ कारपोरेट वादी है कारपोरेट और संगमनवादी जो संस्रह जो नेक्सिस है जाए दरसल सरकार को संचालित वहि करता है इससे ज्यादा पसंदीदा सरकार कारपोरेट की शायद कभी नहीं रही हो तो उनका ये भी है कि अगर हम उन लोगों को जो सवाल उठाते हैं कोर्ट में जो हिमन राइट्स के इशू उठाते हैं जो जमीन पर दखल का सवाल उठाते हैं जो जमीन जंगल का सवाल उठाते हैं इन लोगों को इतना बदनाम कर दो कि इनकी लडाई खतम हो जाए इनके प लड़ाई अपने आप हम जीत लेंगे वो लड़ाई होगी कि तब कोई लड़ने वाला नहीं होगा आदिवासियों के लिए आदिवासी तो इस देश में कहीं नहीं है वो तो सबसे बेजुबान है वहां तक कि आप देखो हम तो एक दिन सर्वे कर रहे थे कि भाई इस देश का भला होता है उसका फायदा होता है इसलिए आपका सवाल बहुत वाजीब है ये बड़ा जड़नत्त है इन लोगों को गenarioffतार करना इसे कि रिए आप कारना है आप कहा रहे हैं कि और लौग में तो कोई लोग इसमें गय नहीं है इस तरह से आप पाँच छे महीना लैप्टॉप में कोई चिखिन निकाले गुरिफतारी के बाद लैप्टॉप आप जब्ट कर लिया इसके बाद क्या चिखिन निकला प्रबीर यह बताईए के हम सब के प्राद मंतरी जी है नरींदर मोदी जी आप कोई रिक्षास्पत कितना है कि कोई इस देश के प्राद मंतरी की हत्या की साजी शरचेगा और सबी अब करेगा ऐसकी अलग जा तти नूठार उसको फिल्हाल तो एग दिन उस पे चर्चा करेंगी पर मुख्यबाद मैं इस पे वलोटना चाहता हूं कि पहली बार मैं देख रहा हूं ऐसे सेक्शन जिसका विरोध कर रहे हैं जो शायद पहले इस तरह के विरोध में नहीं आते थे मैं मानता हूं कि ये एक बहुत बड़ा ओवरीच सरकार का हुआ है इस तरह के लोगों को ग्रिफ्तार करने का और मैं तो मुझे जो लगता है आप इस पे ज़्यादा बता पाएंगे जर्नलिस्ट्स, लॉयर्स, बुद्धिजीवी, पॉलिटिकल पार्टिस सबको एकठा उन बहुत हैरान करने वाला सेनारियो है बने भजन मंडली बना हुआ है लेकिन आप प्रिंट में देखें आप सोचल मीडिया में देखें आप न्यूज वेब साइट्स में देखें इसकी जबरदस्त आलोचना की जा रही है हिंदी के कुछ एक अख़वार वो जरूर सरकारी भाशा बोल रहे हैं और ये बहुत ही दुखद है मैं स्वाइम हिंदी का एक पत्रकार हूं लेकिन अगर आप ब्रॉडली देखिए बड़े अख़वारों को अंग्रेजी के या वेब साइट्स को वो काफी इमांदारी से कवर कर रहे हैं इस पूरे घटना क्रम को और बड को भी ताजब हो रहा है कि यह क्या कर रहा है किस तरह के लोगों को पकड़ रहे हमको इमर्जनसी का छोटा सक किसा मैं आपको बताओं हमारे दर्शकों को ही सायद यह कई बार होता है कि पुरानी चीज़ भूल जाती है हम इलाबाद इनुस्ट्री में पढ़ते थे तो बा किलांगता के शिकार थे तो उन पर जो आरोप लगा था इमर्जनसी में कि वह भारत की जो व्योस्था है कानुन व्योस्था उसको च्छती पहुंचाने के मकसद से बिजली के खंबे पर चढ़कर तार तार जो है उसको काट रहे थे यह लिखित में था और इसलिए ग्रफ में उनको गिरफ्तार कर लिया गया है मुझे तो ठीक वैसा ही लगता है कि इस सरकार ने सुधा भारद्वाज को गौतम नौलखा को आनंद तेल तुम्रे को देश्तरोही साबित करने पर आमादा है कितनी हास्यास्पत बात है तो यह वैसा ही है यह इमर्जनसी नहीं यह इ सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के मामला अभी है जगह जगह पे इसके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं इसको हम ड्यूस क्लिक के तरफ से कवर करते रहेंगे और इस बात की चर्चा हम जारी रखेंगे धन्यबाद उन्मले शुक्रिया हमारे यहां आने के लिए शुक्रिया झाल